हेलो फ्रेंड आप सब कैसे हैं मैं उमीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे चलिए मैं आज आप लोग को ये करेले की कलोंजी बनाना बताती हूँ ये करेला है पूरे करेले को ऐसे छिल लेती हूँ ये पीलर की साथा से पूरे करेले का इसकीन छिल लेती हूँ ये पूरे करेले करेले करें ये लाप करेला है ये the रड़्य बनाते हूँ झाली कि ये झाले करें झाल के पीन के विड़ के जड़गा है कि भीन प्रोप प्रोथ आवार कि तोलें प्रचब कर प्रचप लेदे 15 बड़ industर प्रचब कर दो बाइ़ यदर जड़ दो नड़ इसी तरह सारे करेले का बीज निकल गया है यह लहसुन है यह दो प्याज है बड़ा बड़ा यह दो टमाटर है इन सब को मोटा मोटा काट लिए हैं अब इसको मिक्सी में पीछ लूँगी मोटा ही नहीं नहीं पीछेंगे मोटा पीछेंगे देखिए यह सब दर दरा पीछ ली हूँ बीज उसका छिलका प्याज और यह टमाटर रूज बड़ा आपने देल करते हैं तरहा ही रखती हूँ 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 इसमें तेल डालते हैं तेल गरम हो गया अब एक एक करके सारे क्रेले इसमें डालते जाएंगे अब इसको धाब करके पकाएंगे दिखे इसको पलाट देते हैं अब इसको उपर नमक और थोड़ा सा अर्दी डाल देंगे फिर ढख देंगे देखे इसको फिर पलटते हैं इसको फिर देते हैं अब इसको निकाल लेती हूं पूरे करेले निकाल दी हूं अब गह सान करके फिर वही कढ़ाई रख दूंगी इसमें थोड़ा समेथी डालूंगी देखे फुरंजल गया है अब इसमें ये प्याज डालेंगे प्याज और लेहसन है इसमें देखे प्याज भूं गया है अब इसमें नमक धनिया जीरा और काली मिर्च का पावडर हल्दी पावडर गरम मसाला डालकर की स्कोच्छे से चला देंगे मसाला भूं गया है अब इसमें टमाटर डाल देंगे टमाटर भूं लेंगे देखे प्याय टमाटर भूं गया है अब इसके यह बीज और इसकी इन दोनों डाल देंगे अब इसको अच्छे से ढख करके पकाएंगे मसाला अच्छे से घुन गया है अब इसको बंद कर देते हैं अब इसको उतार लेते हैं अब इसको यह लमजी के अंदर भर देंगे अब इसको बंद कर देंगे मसाले को भर देंगे देखिए पूरे क्रेले भर करके रेडी हो गया है अब यह खाने के लिए रेडी है अब इसको कुछ नहीं करना है रोटी चाल जिस चीज के साथ मन करें खाईए यह बहुत टेस्टी लगता है मेरे यहां तो सबको बहुत पसंद है आप लोग भी बना करके खाईए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करेए बेल आइकन को दबाएए ताकि मेरे जो रेसिपी देती हूं बना करके आप लोगों तक पहुचे बोगो तुल थी जो दोरलना करेए